ना शब्द मेरे हैं ना कहानी बस कलाकार के भाव से खुद को जोड़ा है तो भाव को समझिएगा ये कहानी है एक लड़के की जो हमारे आपके जैसा ही एक साधारण इंसान है बड़ा परशान है इंसानों की हरकते देखकर आखेर लाक मरने के बाद एक इंसान का जीवन मिल करता है उसमें भी वो केवल बरबादी ही कर रहा है काफी कोशिश करी बेचारे ने समझानी की लेकिन सब ने उसे चूतिया कहा जिसे सुन रिष्टेदारों को सुनाई देना बंद हो गया और आम इंसान सुधरने लगा क्योंकि जब सीधी उंगले से घी ना निकले तो उं फूलों की लाशों में ताजेगी चाहता है अदमी चूतिया है कुछ भी चाहता है फूलों की लाशों में जिन्दा है तो आसमान में उड़ने की जिद है मर जाहे तो ओ मर जाहे तो सड़ने को जमी चाहता है अदमी चूतिया है काट के सारे जाडवार मकाँ बना लिया खेत में सीमेन बिचा के जमी सजादी माड के कीडे रेत में काट के सारे जाडवार मकाँ बना लिया खेत में सीमेंट बिचा के जमी सजादी मार के कीडे रेत में लगा के परदे चारों कैद है चार दिवारी में मिट्टी को छूने नहीं देता मस्त है किसी खुमारी में और वही बंदा अपने घर के आगे नदी चाहता है आदमी चूतिया है फूलों कि लाशों में ताजेगी चाहता है फूलों कि लाशों में ताजेगी चाहता है आदमी चूतिया है कुछे भी चाहता है फूलों कि लाशों में टांके बसता उठा के तंबू जाए दूर पहाडों में वाहां भीडी जेदारू मस्ती चाहे शहर उजाडों में टांके बसता उठा के तंबू जाए दूर पहाडों में वहाँ भी डी झे दारू मस्ती चाहे शेहर उजाडों में Just a second, I forgot the lyrics. तांके बस्ता उठा के तंभू जाए दूर पहाडों में वहाँ भी धी झे दारू मस्ती चाहे शेहर उजाडों में फिर शहर बुलाए उसको तो जाता है छोड तबाही बीचे मिट्टी को छूने नहीं देता मस्त है किसी खुमारी में और वही बंदा फिर इसे वही हरियाली चाहता है आदमी चूतिया है फूलों किलाशों में ताजेगी चाहता है फूलों किलाशों में ताजेगी चाहता है आदमी चूतिया है कुछ भी चाहता है फूलों किलाशों में झाल झाल